आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं क्लास बारह के पाठ एक फिजिक्स का वैद्युत आवेश तथा वैद्युत क्षेत्र। तो देखिए, इसमें पहला जो हेडिंग है, वैद्युत आवेश किसे कहते हैं, तो बता सकते हैं कि वैद्युत धारा और समय के गुणनफल को वैद्युत आवेश कहते हैं। इसे क्यू से प्रदर्शित करते हैं, इसका मात्रक कूलाम होता है। तो बहुत सिंपल है, वैद्युत धारा और समय के गुणनफल को वैद्युत आवेश कहते हैं। इसे क्यू से प्रदर्शित करते हैं और इसे इसका जो मात्रक होता है वह कूलाम होता है। इसका अगर आप सूत्र लिखना चाहते हैं तो सूत्र आप देख रहे हैं यहाँ पर कि Q बराबर I गुणे T, I आपका धारा है, T आपका समय है, Q आपका आवेश है। तब एक और डिफिनेशन आता है एक कूलाम का परिभाषा। तो आप बता सकते हैं कि यदि किसी तार में एक सेकेंड में एक एम्पियर की धारा प्रवाहित होता है तो वहाँ वैद्युत आवेश एक कूलाम होगा। यहाँ से बता सकते हैं कि यदि कोई तार है, तार में एक सेकेंड में एक एम्पियर की धारा बहती है तो वहाँ आवेश एक कूलाम होगा। तो भी बहुत सिंपल है और आप यहाँ पर चाहें तो लिख सकते हैं कि एक कूलाम बराबर जहाँ क्यू था एक एम्पियर गुणे एक सेकेंड। अब एक बात आता है कि प्रश्न पूछा जाता है कि एक कूलाम में इलेक्ट्रॉनों की संख्या, तो आप जानते होंगे सूत्र Q बराबर N गुणे E, Q आवेश है, Q ऐसे ही रखेंगे, E आपके बाटा में आ जाएगा बराबर N, Q का मान जब एक कूलाम कहता है तो एक लिखेंगे, E का मान एक दशमलव छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस, जब आप दशमलव हटाएंगे यहाँ से तो आपका एक जीरो ऊपर बढ़ेगा तो दस गुणे दस के पावर उन्नीस, सोलह से भाग देंगे तो छः दशमलव दो पाँच गुणे दस के पावर अठारह एन का मान आ जाएगा। बहुत ही सिंपल था, आप सभी लोग बता सकते हैं। उसके बाद से जो आपकी नेक्स्ट टॉपिक आती है उसका नाम होता है कि आवेश के प्रकार। तो आवेश मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं। देखिए, जो आवेश होते हैं मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं। पहला होता है धन आवेश। तो जब कोई तत्व या धातु अपने अंदर से इलेक्ट्रॉन बाहर निकालता है तो उस पर धन आवेश का चिन्ह आता है, इससे तत्व में इलेक्ट्रॉनों की कमी हो जाती है। बहुत सिंपल है कि जब कोई तत्व या धातु अपने अंदर से इलेक्ट्रॉन बाहर निकालता है तो उस पर धन आवेश का चिन्ह आ जाता है, इससे तत्व में इलेक्ट्रॉनों की कमी हो जाती है। उदाहरण के लिए भी आप लिख सकते हैं, सोडियम का ग्यारह होता है, दो आठ एक होता है इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, लेकिन सोडियम प्लस का मतलब होता है एक इलेक्ट्रॉन इससे कम हो गया तो आप दो आठ लिख सकते हैं। उसके बाद से एक चीज़ और आती है नेक्स्ट जो बात आती है उसका नाम होता है ऋण आवेश। आप कह सकते हैं कि जब किसी तत्व में इलेक्ट्रॉन बाहर से आता है तो उस तत्व पर ऋण आवेश का चिन्ह आ जाता है, इससे इलेक्ट्रॉनों की अधिकता आ जाती है। तो आपने देखा कि जब बाहर से कोई तत्व इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करता है तो उस पर ऋण आवेश का चिन्ह आ जाता है। और आप चाहें तो उदाहरण में बता सकते हैं, क्लोरीन का सत्रह होता है तो दो आठ सात लिख सकते हैं। क्लोरीन के ऊपर एक माइनस है, इसका मतलब एक इलेक्ट्रॉन को ग्रहण किया है तो सत्रह था तो अठारह हो गया, तो आप इसको दो आठ आठ लिख सकते हैं। तो ये था कि आवेश आपके मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं। उसके बाद से जो बात आगे आती है तो अगला जो बात होता है उसका नाम होता है आवेश के आवेश के आधार पर पदार्थ का प्रकार। तो देख रहे हैं आवेश के आधार पर पदार्थ का प्रकार, तो आप इसको तीन भागों में बांट सकते हैं। जो पहला होता है उसका नाम होता है चालक। तो आप बता सकते हैं कि वे पदार्थ जिसमें आवेश प्रवाहित किया जा सकता है उसे चालक कहते हैं। बहुत सिंपल है। तो वे पदार्थ जिसमें आवेश प्रवाहित किया जा सकता है उसे चालक कहते हैं। और बता सकते हैं उदाहरण में लोहा, तांबा, सोडियम इत्यादि आप बता सकते हैं। उसके बाद से सेकेंड जो आता है उसका नाम होता है अचालक। तो वे पदार्थ जिसमें आवेश प्रवाहित नहीं किया जाता है उसे अचालक कहते हैं। तो बहुत सिंपल है, वे पदार्थ जिसमें आवेश प्रवाहित नहीं किया जाता है उसे अचालक कहते हैं। उदाहरण में आप चाहें तो हाइड्रोजन लिख सकते हैं, क्लोरीन लिख सकते हैं, नाइट्रोजन लिख सकते हैं, ऑक्सीजन इत्यादि आप लिख सकते हैं। उसके बाद से जो इसमें तीसरा आता है उसका नाम होता है अर्धचालक। तो बता सकते हैं कि वे पदार्थ जिसमें चालक और अचालक दोनों का गुण पाया जाता है उसे अर्धचालक कहते हैं। बहुत सिंपल है। तो वे पदार्थ जिसमें चालक और अचालक दोनों का गुण पाया जाता है उसे अर्धचालक कहते हैं। आगे जब बढ़ेंगे तो उदाहरण में आप लिख सकते हैं सिलिकॉन, जर्मेनियम इत्यादि। सिलिकॉन को एस आई से, जर्मेनियम को जी ई से। उसके बाद अगला हेडिंग आता है आवेश संरक्षण का नियम। तो आवेश संरक्षण के नियम में आप बता सकते हैं कि आवेश वह होता है जिसे तो नष्ट कर सकते हैं, जिसे न तो नष्ट कर सकते हैं और न ही उत्पन्न कर सकते हैं, इसे केवल एक रूप से दूसरे रूप में बदल सकते हैं। तो ये होता है आवेश संरक्षण का नियम। आवेश को न तो नष्ट कर सकते हैं न तो उत्पन्न कर सकते हैं, केवल एक रूप से दूसरे रूप में हम लोग बदल सकते हैं। उसके बाद से नेक्स्ट जो आपकी बात होती है आवेश का क्वांटीकरण। तो किसी पदार्थ का आवेश क्यू और इलेक्ट्रॉनों की संख्या तथा ऋण आवेश के गुणनफल के आवेश के क्वांटीकरण कहते हैं। यानी कोई भी पदार्थ है उसका आवेश और उस पदार्थ में इलेक्ट्रॉनों और इलेक्ट्रॉनों की संख्या और इलेक्ट्रॉनों का आवेश के गुणनफल के बराबर होता है, उसी को हम लोग कहते हैं आवेश का क्वांटीकरण। आप देख रहे हैं यहाँ पर क्यू बराबर एन इंटू ई। उसके बाद से आवेशों की योज्यता होती है। किसी पदार्थ का कुल आवेश अलग-अलग आवेशों के योगफल के बराबर होता है, उसे आवेशों का योज्यता कहते हैं। यानी यहाँ पर देख रहे हैं कुल जो आवेश होता है अलग-अलग आवेशों के योगफल के बराबर होता है। उसके बाद से एक बात आता है जिसका नाम होता है मूल आवेश। तो बहुत सिंपल है, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन पर पाए जाने वाले आवेश को मूल आवेश कहते हैं। यानी इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन पर पाए जाने वाले आवेश को मूल आवेश कहते हैं। इलेक्ट्रॉन का आवेश जो होता है माइनस एक दशमलव छः गुणे दस के ऊपर माइनस उन्नीस कूलाम, और जो प्रोटॉन का आवेश होता है प्लस एक दशमलव छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस कूलाम होता है। उसके बाद से आगे जब हम लोग चलते हैं तो एक और बात आती है जिसका नाम होता है परीक्षण आवेश। तो बता सकते हैं परीक्षण आवेश में कि परीक्षण आवेश वह आवेश होता है जिसका कोई वैद्युत क्षेत्र नहीं पाया जाता है, इसे क्यू जीरो से प्रदर्शित करते हैं, इसका मात्रक भी कूलाम होता है। तो परीक्षण आवेश वह होता है जिसका कोई वैद्युत क्षेत्र नहीं होता है और इसे क्यू जीरो से प्रदर्शित करते हैं और इसका भी मात्रक कूलाम होता है। उसके बाद से एक बात और आती है आवेशों का प्रतिकर्षण। तो आप बता सकते हैं कि जब दो या दो से अधिक समान आवेश हो तो उसमें प्रतिकर्षण होता है। उदाहरण के लिए प्लस क्यू प्लस क्यू अगर एक पास रखेंगे तो प्रतिकर्षण, माइनस क्यू माइनस क्यू एक पास रखेंगे तभी प्रतिकर्षण होगा। तो जब समान परिमाण का आवेश होंगे तो उसमें प्रतिकर्षण होता है। उसके बाद से एक बात और आती है आवेश का आकर्षण। तो आप इसमें भी बता सकते हैं कि जब दो या दो से अधिक विपरीत आवेश हो तो उसमें आकर्षण होता है। उदाहरण के लिए प्लस क्यू और माइनस क्यू जब आप एक पास रखेंगे तो इसमें आपके आकर्षण पाया जाता है। तो यानी विपरीत आवेश होंगे, एक प्लस होगा एक माइनस होगा, तो उसमें आपके आकर्षण पाया जाता है। इस चीज़ को आप बता सकते हैं। उसके बाद से जो आगे आपका नया टॉपिक आता है, जो पाठ का मुख्य टॉपिक है, उसका नाम होता है कूलाम का नियम। तो आप बता सकते हैं कि किन्हीं दो पिंडों के बीच कार्य करने वाला वैद्युत बल, हालांकि एफ से इसको प्रदर्शित करते हैं, उनके आवेशों के गुणनफल के समानुपाती तथा उनके बीच के दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। यहाँ पर आप वर्ग लिख लेंगे, वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। आप इसको चाहे तो लिख सकते हैं, यहाँ पर एफ समानुपाती क्यू वन क्यू टू बटा आर स्क्वायर या एफ बराबर one upon four pi epsilon naught Q one Q two बटा आर स्क्वायर. समानुपाती का चिन्ह हटाएंगे तो one upon four pi epsilon naught आ जाएगा। तो देखिए इसमें आपका क्या क्या मान होगा उसको लिखा गया है, आप इसको समझ सकते हैं कि जहाँ एफ होगा, एफ को वैद्युत बल कहते हैं, और जो आपका क्यू वन और क्यू टू है उसको आवेश कहते हैं। जो आर होता है बीच की दूरी होती है दोनों आवेशों के। वन अपान फोर पाई जो एप्सिलॉन होता है इसको, इसका जो मान होता है नौ गुणा दस के पावर नौ होता है। एप्सिलॉन not का मान, एप्सिलॉन not को इसको एप्सिलॉन not पढ़ते हैं, इसको निर्वात का वैद्युतशीलता कहते हैं। एप्सिलॉन not का मान जो होता है आठ दशमलव आठ पाँच गुणा दस के पावर माइनस बारह होता है। और एप्सिलॉन not का जो मात्रक होता है न्यूटन गुणे मीटर स्क्वायर प्रति कूलाम स्क्वायर होता है। तो ये भी आप चाहें तो इसको बता सकते हैं, सब आपके मान दिया गया है कि आर जो होता है बीच की दूरी होता है, एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन not जो होता है इसका मान नौ गुणे दस के पावर नौ होता है, एप्सिलॉन not का मान आठ दशमलव आठ पाँच गुणे दस के पावर माइनस बारह होता है। उसके बाद से जब आगे आप बढ़ेंगे तो आगे आपका एक चीज़ आता है जिसका नाम होता है वैद्युत क्षेत्र। तो बहुत सिंपल है, वैद्युत आवेशों के चारों ओर का वह क्षेत्र जिसमें किसी दूसरे आवेश को रखने पर वह आकर्षण या प्रतिकर्षण, जब माने आकर्षण या प्रतिकर्षण बल का अनुभव करता है तो उसे वैद्युत क्षेत्र कहते हैं। देख रहे हैं ना, तो वैद्युत क्षेत्र बहुत सिंपल है कि आपको बताया गया था कुछ वैद्युत क्षेत्र कहते हैं। उसके बाद से एक बात आती है वैद्युत क्षेत्र का तीव्रता। तो यह भी बहुत आसान है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता में बता सकते हैं कि किसी पिंड पर लगने वाले बल तथा परीक्षण आवेश के अनुपात को वैद्युत क्षेत्र का तीव्रता कहते हैं। इसे कैपिटल ई से प्रदर्शित करते हैं। इसका मात्रक न्यूटन प्रति कूलाम होता है, ये भी बता सकते हैं। और आगे आप बता सकते हैं कि इसका जो बीमा होता है एम एल टी पर माइनस थ्री ए पर माइनस वन होता है और ई बराबर एफ बटा क्यू not होता है। तो बहुत सिंपल था। तो यही बहुत ही बल और जो परीक्षण आवेश होता है इसके अनुपात को हम लोग वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं, ई से प्रदर्शित करते हैं। मात्रक आप न्यूटन प्रति कूलाम बता सकते हैं। उसके बाद से एक और चीज़ आता है जिसका नाम होता है परावैद्युतांक। तो बता सकते हैं माध्यम की वैद्युतशीलता और निर्वात के वैद्युतशीलता के अनुपात को परावैद्युतांक कहते हैं। तो बहुत सिंपल है और इसे कैपिटल के से प्रदर्शित करते हैं। इसका मात्रक, इसका जो मात्रक होता है कुछ भी नहीं होता है। और आप इसका सूत्र भी लिखना चाहते हैं तो देख सकते हैं के बराबर epsilon upon epsilon naught. Epsilon को माध्यम की वैद्युतशीलता और इसको निर्वात की वैद्युतशीलता कहते हैं।
उसके बाद से जब हम लोग आगे बढ़ेंगे तो जब आगे चलेंगे तो आपका आता है वैद्युत द्विध्रुव। तो आप कह सकते हैं कि जब दो आवेश जिसका परिमाण समान तथा प्रकृति अलग-अलग हो तो तथा दोनों एक दूसरे से अल्प दूरी पर रखे गए हों तो, तो जो संरचना प्राप्त होता है उसे वैद्युत द्विध्रुव कहते हैं। तो बताया गया है कि जब समान परिमाण वाले तथा विपरीत आवेश वाले दो आवेश को अल्प दूरी पर रखा जाता है तो जो संरचना प्राप्त होती है उसे वैद्युत द्विध्रुव कहते हैं और इसे हम लोग P से प्रदर्शित करते हैं। आप बता सकते हैं संरचना है प्लस क्यू है माइनस क्यू है, बहुत कम दूरी पर रखेंगे तो जो संरचना प्राप्त होगी वैद्युत द्विध्रुव कहते हैं। उदाहरण में आप, आप हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एच सी एल लिख सकते हैं, जल लिख सकते हैं या एच बी आर आप लिख सकते हैं। उसके बाद से एक चीज़ और आता है जिसका नाम होता है वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण। तो कह सकते हैं कि जब एक आवेश तथा उनके बीच के दूरी के गुणनफल को वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण कहते हैं, इसे P से प्रदर्शित करते हैं। इसका मात्रक कूलाम इंटू मीटर होता है तथा इसका बीमा एल टी ए होता है। यह एक सदिश राशि होता है। तो ये भी बहुत आसान है। आवेश और उसके बीच के दूरी के गुणनफल को वैद्युत द्विध्रुव कहते हैं और P बराबर Q गुणे आप D लिख सकते हैं। उसके बाद से आगे हम लोग बढ़ते हैं और आगे आपको दिखाया गया है कि आवेश के कारण वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो आप सबसे पहले यहाँ पर चित्र समझेंगे। चित्र जो आपका होगा, यहाँ पर आपका प्लस क्यू होगा, यहाँ पर माइनस क्यू होगा, इसके बीच का जो दूरी होगा आर होगा। उसके बाद से यहाँ पर हम लोग चित्र में लिख सकते हैं कि एफ बराबर one upon four pi epsilon zero Q Q zero बटा में आर स्क्वायर. ये कूलाम के नियम से समीकरण नंबर एक मानेंगे। और आगे जब आप बढ़ेंगे तो आप जानते होंगे क्यू नाट के कारण वैद्युत क्षेत्र का तीव्रता का सूत्र तो ई बराबर एफ बटा क्यू नाट होता है। तो आप ई बराबर बस जहाँ एफ है, आप एफ का मान देख रहे हैं यहाँ पर पूरा एफ का मान जितना है one upon four pi epsilon zero Q Q naught बटा आर स्क्वायर, इसका मान हम लोग इस एफ के जगह पर रख देंगे one upon four pi epsilon naught into Q Q naught बटा आर स्क्वायर. क्यू नाट से क्यू नाट कैंसिल, ध्यान देंगे क्यू नाट से क्यू नाट कैंसिल, तो जो बचेगा वही आपका वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगा। तो ई बराबर one upon four pi epsilon naught into Q बटा आर स्क्वायर. तो इस तरीके से ये जो पाठ एक का वीडियो एक समाप्त होता है।